Hey guys, welcome to wifistudy, changing the view of learning. स्वागत है आप सभी का इंडिया के number one study channel wifistudy पे। सो गाइस, जैसा कि आप सभी को मालूम है कि डेली सुबह आठ बजे मंडे टू सैटरडे अपना एक इंपॉर्टेंट सेशन होता है जहां पे हम लोग कवर करते हैं इंडिया के लीडिंग करंट अफेयर। उम्मीद करता हूं कि आप इसे रेगुलर देखते होंगे, शेयर करते होंगे अपने फैमिली के साथ में, फ्रेंड के साथ में, ताकि सभी को एक अच्छा नॉलेज है जो कि मिल सके। तो जैसा कि आप सभी को मालूम है कि हम लोग डेली सुबह पाँच बजे बहुत सारे ई न्यूज़पेपर आते हैं, जैसे कि the Hindu, Indian Express, Financial Express, Jansatta, PIB, PRS, इन सभी को हम लोग जो है वो कवर करते हैं, देखते हैं कि ऐसा क्या न्यूज़ है जो कि आपके नॉलेज के लिए या फिर आपके एग्जाम के लिए जो है वो इंपॉर्टेंट है। तो good morning everyone, good morning. काफी सारे बच्चे यहाँ पे ज्वाइन कर चुके हैं। तो चलिए शुरुआत करेंगे। तो जैसा कि आपको मालूम है कल संडे था, तो आज संडे और मंडे है ना, यानी कि सेकंड और थर्ड, ओके, सेकंड और थर्ड, ठीक है गाइज। तो ये आप देख सकते हैं सेकंड और थर्ड जनवरी का हम लोग करंट अफेयर है जो कि कवर करने वाले हैं। तो सबसे पहले तो अगर आप देखोगे तो ये सारे एग्जाम, अगर आप इनमें से किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आपको ये सेशन रेगुलर है जो कि देखना चाहिए। सबसे पहले प्रीवियस डे के क्वेश्चन कवर करेंगे, उसके बाद में कोट ऑफ the day देखेंगे, सारे के सारे न्यूज़पेपर। आज के दिन इतिहास में क्या हुआ, एक फन फैक्ट देखेंगे, इसके अलावा डेली के पांच वोकैबुलरी जो कि आपके द हिंदू में से होते हैं, साथ में कुछ क्वेश्चन है जो कि हम लोग कवर करेंगे। और ये सारी चीजें हम लोग दोस्तों 50 मिनट के अंदर है जो कि करने वाले हैं, विद इन 50 मिनट। संडे के न्यूज़पेपर में कुछ ज्यादा ऐसा होता नहीं है तो ज्यादा टाइम लगेगा नहीं। चलिए, निम्नलिखित में से किसे दिसंबर 2021 में मैक्सिको में भारत के अगले राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है? तो नेक्स्ट एम्बेसडर जो मैक्सिको जो बनाया गया है वो पंकज शर्मा जी को वैसे तो बनाया गया, बाकी पेपर में ये सवाल कभी नहीं आएगा जीवन में। नेक्स्ट है विच bank will acquire, कौन सा bank India International Clearing Corporation Limited में 10% हिस्सेदारी तक का अधिग्रहण करेगा? तो ये किसने किया है? ये आपके एसबीआई ने किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कौन से ऐसे क्रिकेटर जिन्होंने 200 टेस्ट विकेट लिए रिसेंटली? तो आपको मालूम है मोहम्मद शमी है, पांचवें भारतीय तेज गेंदबाज है। सौ टेस्ट विकेट लेने वाले रिसेंटली बुमराह है, तो यहाँ पे हो गया आपका बुमराह। इसके अलावा बाघ संरक्षण कार्यक्रम प्रोजेक्ट टाइगर किस वर्ष शुरू किया गया था? तो ये 73 में स्टार्ट किया था I guess, है ना, तो सी आपका सही जवाब होगा। इसके अलावा गाइज आप लोगों के लिए एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, 5 जनवरी से आप सभी लोगों के लिए एक नया बैच है जो कि लॉन्च हो रहा है ssc railway के एग्जाम के लिए, जहां पे सारे टॉप आपको सारे टॉप सब्जेक्ट जितने भी जो आपके एग्जाम में आने वाले हैं वो सारे के सारे आपको यहाँ पे कवर होंगे। आपको जितने भी टीचर्स हैं सभी की क्लासेस जो है वो आपको मिलेगी इस बैच के अंदर। और सबसे बड़ी बात है कि अगर आप आज 3 तारीख तक अगर आप प्लस सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपको 22% ऑफ है जो कि मिलेगा। रेफरल कोड BHU10 है जो कि काम में लेके, अदरवाइज नॉर्मल डेज में आपको ये 10% है जो कि मिलता है, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। आपको 400 से भी ज्यादा घंटे की क्लासेस मिलेगी, फुल सिलेबस है जो कि आपको सभी एग्जाम का कवर करवाया जाएगा। ये सारे के सारे आपके कुछ बेनिफिट्स हैं जो कि प्लस कोर्सेज और आइकॉनिक कोर्सेज के हैं। डाउट सेक्शन भी है, आप डाउट पूछ सकते हैं डायरेक्टली या फिर आप अपने क्वेश्चन को भेज के भी पूछ सकते हैं, ठीक है। BHU10 या भुनेश 10 आप यूज कर सकते हैं किसी भी एग्जाम के लिए, UPSC, PCS, Defence, banking. आपको ऐप डाउनलोड करनी है, मोबाइल नंबर डालना है, गोल सेलेक्ट करना है, जो भी आपका गोल है, ssc है, आईआईटी है, सीडीएस है, जो भी है प्लस पे जाइए, गेट सब्सक्रिप्शन पे 12 या 24 मंथ, और यहाँ पे बी एच यू टेन है जो कि आप लगा सकते हैं। ठीक है, इसके अलावा अगर आप कोई एक बच्चे को एजुकेट करना चाहते हैं तो पाँच सौ रुपये पर मंथ पे एक बच्चे की स्पॉन्सरशिप भी कर सकते हैं हैप्पीनेस सब्सक्रिप्शन से, और आपको कंप्लीट जो है वो डिटेल उस बच्चे की जो है आपको हर मंथ अवेलेबल करवाई जाएगी। आप वॉलंटियर भी बन सकते हैं अपने शहर के अंदर smile for all society dot O R G के वेबसाइट पे जाके, या फिर आप और यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आज का कोट ऑफ द डे है दोस्तों, have high standards, big heart and bigger middle finger. तो यहाँ पे दोस्तों एक बहुत ही जबरदस्त बात है जो कि बोली गई है कि आपके स्टैंडर्ड जो है वो हमेशा अपना ज्यादा रखा करो। आ, कई बार आप ऐसे आर्ग्यूमेंट के अंदर फंसते हैं जब आपको पता होता है कि यार ये बंदा जो है वो जब आपके लेवल का नहीं है तो आप क्यों किसी से जो है वो बिन बात ही झगड़ा करते हो, जब आपको मालूम है आप इतनी अच्छी पढ़ाई कर रहे हो, इतनी अच्छी जगह से पढ़ रहे हो, इतने अच्छे टीचर से पढ़ रहे हो, तो आपका स्टैंडर्ड ऑलरेडी बहुत हाई है और आपको अपना हाई ही रखना चाहिए। ठीक है, इस बात को हमेशा ध्यान रखो, आपको सबसे पहले खुद की वैल्यू करना जो है वो सीखना जरूरी है। आप अपनी वैल्यू गिराते हो अगर आप किसी भी आसपास किसी भी लोगों से जो कि आपको लगता है कि यार ठीक है मतलब आ, इनको नहीं पता है या फिर ये आपके लेवल के नहीं है, अगर आप उनसे झगड़ा करते हो तो। दूसरी बात है कि बिग हार्ट है जो कि आपका हमेशा होना चाहिए। कभी भी गिविंग के अंदर, देने के अंदर जो है कोई भी चीज़ हो, किसी भी हेल्प करने के अंदर पीछे नहीं होना चाहिए। और तीसरा, ज़रूरत पड़ने के ऊपर मिडिल फिंगर यानी कि नो करना भी आना चाहिए। समझ गए मेरी बात? ये नो करना जो है वो लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है। बहुत बार ऐसे सर्कमस्टेंसेज होते हैं जहां पे आप चाह के भी किसी को नो नहीं कर पाते और उसके बाद में चीज़ें खराब से खराब, खराब से खराब। पीयर प्रेशर का नाम सुना होगा ना, अच्छा ठीक है यार क्यों आज आज ड्रिंक क्यों नहीं कर रहा है, कर लेना, सारे लोग ड्रिंक कर रहे हैं, सिगरेट क्यों नहीं पीता है, है ना, जॉइंट क्यों नहीं मारता है, मतलब ऐसे बहुत सारे यूथ के अंदर ये सब चीज़ें हैं जो कि चलती रहती है, जिसके प्रेशर की वजह से लोग स्टार्ट करते हैं और उसके बाद में गलत चीज़ के अंदर चले जाते हैं, तो उसको बोलते हैं पीयर प्रेशर। तो ना करना भी जो है जिंदगी में बहुत ही ज़रूरी है। ठीक है गाइज, चलो आगे बात करते हैं, देखते हैं दोस्तों आज के द हिंदू को। आज आज का नहीं कल का। सबसे पहले संडे की बात करेंगे, उसके बाद मंडे की। संडे के न्यूज़पेपर की बात करेंगे तो हमारे दोस्त में दोस्तों देश में ट्वेंटी थाउजेंड केसेस है जो कि देखने को मिले सैटरडे को। ओके, हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर स्ट्रेस ऑफिशियल डायरेक्ट स्टेट को रैंप अप करने के लिए बोला गया है फैसिलिटीज को। एफसीआरए रजिस्ट्रेशन दोस्तों सैटरडे को 6000 एनजीओ का कैंसिल कर दिया गया। सबसे बड़ी बात है कि इसके अंदर बहुत देश के बड़े बड़े एनजीओ भी है जो कि काफी काम कर रहे थे, जैसे कि ऑक्सफैम इंडिया करके है। ओके, आईआईटी दिल्ली का खुद का एनजीओ जो है उसका रजिस्ट्रेशन वापस से नहीं हुआ। इसके अलावा जेएनयू का भी है, जामिया मिलिया इस्लामिया यूनिवर्सिटी जो है ओके उसका भी है। इसके अलावा और भी मदर टेरेसा वाला तो था ही। इसके अलावा टाइम्स ऑफ इंडिया फंड करके है उसका भी था, और भी बहुत सारे हैं। ठीक है, तो यहाँ पे ये बताया गया है। इसके अलावा नागालैंड में अस्पा को लेकर दोस्तों सोल्यूशन निकालने की बात करी गई है।
जीएसटी कलेक्शन दिसंबर के अंदर कम हुआ, 1.3 लाख करोड़ का हुआ है। वैष्णो देवी के अंदर दोस्तों एक स्टम्पेड के अंदर 15 लोगों की 12 लोगों की मृत्यु हो गई, 15 लोगों की इंजरी हो गई, इसके बारे में बात करेंगे, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे बीएसपी का यहाँ पे आ, जो है यहाँ पे स्टेटमेंट और यहाँ पे हरिद्वार हेट स्पीच को लेकर है। तो ये आपका पूरा फ्रंट पेज है। हमारे लिए जो जानने के लिए कोई इंपॉर्टेंट न्यूज है तो बस यही वाली है, क्योंकि प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद, मोदी जी, देश के सभी लोगों ने दोस्तों कंडोलेंस है जो कि यहाँ पे जारी करी, क्योंकि 12 डिवोटीज की स्टम्पेड, स्टम्पेड का मतलब होता है जब जब ना भगदड़ मच जाती है, उस हजारों लोग हैं जो कि जो है पहुंचे हुए थे, मतलब है ना माता के दर्शन करने के लिए, बहुत ज्यादा भीड़ हो गई थी। अब उसके बाद में ऐसा हुआ कि दो चीजें बताई जा रही है, एक तो ये कि आपस में किसी की लड़ाई हो गई उसकी वजह से स्टम्पेड हो गई, दूसरा कारण ये बताया जा रहा है कि बहुत ज्यादा भीड़ होने की वजह से अथॉरिटीज कंट्रोल नहीं कर पाई और उसके बाद में भगदड़ मच गई और बारह दोस्तों ऐसे डिवोटीज है जिनकी यहाँ पे मृत्यु हो गई। इसके अलावा दर्जन से भी ज्यादा लोग हैं जो कि इंजर हो गए यहाँ पे, ठीक है। तो ये चीज है जो कि यहाँ पे बताई गई है। गाइस हमेशा ध्यान रखो, जब भी ऐसा कोई इवेंट होता है जहां पे बहुत ज्यादा भीड़ होती है वहां पे अवॉइड क्या करो जाना। मतलब ठीक है आपका फेथ है, आ, बहुत अच्छी बात है, मतलब डेफिनेटली कोई दिक्कत नहीं है उसके अंदर, लेकिन जब टाइम पीरियड थोड़ा सुटेबल हो, आपको मालूम है कि चलो ठीक है भीड़ नहीं होगी तो तब जाओ। अगर आपको दर्शन करने जाना है, कहीं पर भी जाना है अगर आपको, तो बेटर होता है। मतलब अब इतनी इतनी ज़्यादा भीड़ के अंदर कोई भी छोटा सा इवेंट होता है तो बहुत ज़्यादा भगदड़ मच जाती है और गलती से कल, कल को अगर आप ऐसी कंडीशन में फंस भी जाओ ना तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये होती है इसके अंदर कि कई लोग जो है वो अपने आप को रोकने की कोशिश करते हैं। रोकना कभी नहीं चाहिए। अगर लोग भाग रहे हैं ना, अगर आपको लग गया कि यार अब तो यहाँ पे भगदड़ ही मच गई है, तो उसके साथ फ्लो के साथ आपको चलना होता है। अगर आपने कहीं पर भी रुकने की कोशिश करी ना तो यकीन मानो सबसे पहले आप ही आगे आके गिरोगे, क्योंकि पीछे से बहुत प्रेशर होता है। जबकि होना यह चाहिए कि as a smart citizen of this country, as a smart person की आप ऐसी भीड़ के अंदर कभी जाना अवॉइड ही क्या करो, ठीक है। ठीक है गाइस, और ये देख सकते हो आप, ये वैष्णो देवी का टेम्पल है, बहुत ही फेमस टेम्पल है माता वैष्णो देवी, एक रिलीजियस पिलग्रिमेज साइट है, त्रिकुटा हिल्स है अपने रायसेन डिस्ट्रिक्ट के अंदर, जम्मू के अंदर। यहाँ पे पूरे साल के अंदर आप देख सकते हो मतलब 90 लाख के आसपास जो है वो डिवोटीज आते हैं पूरी दुनिया से। ओके, यहाँ पे इसको मैनेज करने के लिए श्री माता वैष्णो देवी श्राइन बोर्ड है, वो भी यहाँ पे आ, बना रखा है। 180 एम्प्लॉइज है जो कि यहाँ पे काम कर रहे हैं डेडिकेटेडली। इसके अलावा अभी लास्ट ईयर एक डिजास्टर रेस्पॉन्स टीम भी जो है वो यहाँ पे बनाई गई थी, क्योंकि यहाँ पे जब भी डिजास्टर अगर की कोई भी कंडीशन होती है तो बहुत प्रॉब्लम होती है, समझ गए। तो यहाँ पे एक पूरी टीम बनाई गई थी पंजाब के अंदर। लास्ट ईयर इनकी ट्रेनिंग भी स्टार्ट करी गई थी, लेकिन अभी रिसेंटली जो हादसा हुआ है वहां पे भगदड़ का, उसके अंदर कुछ भी जो है वो अथॉरिटीज नहीं कर पाई। तो ओके, वैष्णो की वैष्णवी की बात करें तो वैष्णो देवी जो है एक तरीके से कंबाइंड फोर्सेस मानी जाती है पार्वती माता की, लक्ष्मी माता की और सरस्वती जी की, है ना। पार्वती जी जो है वो पावर को डिवोट करते हैं, लक्ष्मी जी आपको मालूम है वेल्थ को डिवोट करते हैं, और आपके सरस्वती जो है वो आपके म्यूजिक है, आर्ट है, लर्निंग है, है ना, इसको डिवोट है जो कि माना जाता है। कटरा के अंदर दोस्तों ये टेम्पल देखने को मिलता है और ऐसा माना जाता है कि 1850s के टाइम पे जो है इसको बनाया गया था, है ना। चलिए ठीक है, चलो आगे बात करते हैं जो कि पेज नंबर पांच दस पे, यहाँ पे बात करेंगे अफगानिस्तान वाले इश्यू को लेकर। ओके, और ठीक है, यहाँ पे आप देख, ये वाले न्यूज इंपॉर्टेंट है, इसके अलावा कुछ भी खास इंपॉर्टेंट नहीं है यहाँ पे। हमने दोस्तों क्या किया, अफगानिस्तान को अभी कुछ टाइम पहले आपको मालूम है काफी सारे फूड के मदद है जो कि अवेलेबल करवाई थी वाया पाकिस्तान। इस बार भी हमने दोस्तों मदद है जो कि दी है मैत्री प्रोग्राम के तहत, लेकिन इस बार हमने क्या दिए, कोवैक्सीन है जो कि पांच लाख डोजेज है जो कि अवेलेबल करवाए हैं। ठीक है गाइस, वीट और मेडिसिन भी जो है वो भेजी गई थी ह्यूमैनिटेरियन एड प्रोग्राम के तहत तालिबान रूल्ड कंट्री के अंदर। तो ये सेकंड टाइम है जो कि कुछ टाइम के अंदर हुआ है कि हमने क्या किया है, काबुल तक जो है वो सामान को पहुंचाया, ईरान के महर एयर्स की वजह हेल्प से हमने ये काम है जो कि किया है। वीट, मेडिसिन, ह्यूमैनिटेरियन प्रोग्राम, ये सारे हैं जो कि हमने यहाँ पे चलाए थे। लाइफ सेविंग ड्रग जो है अभी कोविड नाइन्टीन के पांच लाख डोजेज हैं जो कि यहाँ पे दिए हैं। तो इनफैक्ट जो तालिबान के यूएस जो यूएन के उन्होंने खुद ने रिप्रेजेंटेटिव बना रखे हैं, उन्होंने भी काफी तारीफ करी। इसके अलावा और भी कई सारे देश है, Pakistan, Iran, UAE, China, Russia, Qatar, ये सारे कंट्रीज है जिन्होंने इनको मेडिसिन और एड है जो कि अवेलेबल करवाई है, क्योंकि अफगानिस्तान की हालत बहुत ही ज्यादा खराब है। मतलब थ्री फोर्थ यहाँ की जो पॉपुलेशन है वो स्टारवेशन वाली कंडीशन में पहुंच चुकी है। इसलिए दुनिया के काफी सारे देश है जो कि यहाँ पे मदद अवेलेबल करवा रहे हैं। ये मदद तालिबान को नहीं दी गई है, वहां पे हमारा इंदिरा गांधी एक हॉस्पिटल है, वहां पे कोल्ड स्टोरेज की फैसिलिटी है, वहां पे दी गई है, और उसके बाद वहां से जो है ये हेल्प है जो कि लोगों को अवेलेबल करवाई जाएगी। ठीक है, चलिए इसके अलावा दोस्तों वीएस पथानिया जी जो है वो हमारे कोस्ट गार्ड चीफ है जो कि बन चुके हैं। इंडियन कोस्ट गार्ड के डायरेक्टर जनरल बने चौबीसवें वीएस पथानिया जी, ध्यान रखिएगा। आप देख सकते हैं इंडियन कोस्ट गार्ड जो हमारे कोस्टल एरिया है ना, उसकी मदद, उसको सिक्योरिटी को लेकर काम करती है। तो 1977 में फॉर्मेशन हुआ। ओके, आप देख सकते हैं बीस हजार एक्टिव पर्सनल है हमारे जवान है, 62 एयरक्राफ्ट इनके पास में मिनिस्ट्री ऑफ Defence के अंडर में काम करते हैं। और एक फरवरी को हमारे यहाँ पे क्या हम इंडियन कोस्ट गार्ड दिवस भी जो है वो मनाते हैं। समझ गए मेरी बात। और वी एस पठानिया जी अभी डायरेक्टर जनरल बन चुके हैं। ये देख सकते हो, ये इंसिग्निया है, इंसाइन है, और चेतक, ध्रुव, कई सारे हेलीकॉप्टर भी अवेलेबल हैं। ये आप देख सकते हो, ये रॉयल इंडियन नेवी एक वो है अपना शिप है जो कि वर्ल्ड वॉर सेकंड में पार्टिसिपेट किया था जिसने। चलिए इंडियन एक्सप्रेस के बारे में बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो न्यू ईयर के ऊपर काफी बड़ी ट्रेजेडी देखने को मिली, ये बताया गया है, रजिस्ट्रेशन को लेकर बताया गया है। ओके, इसके अलावा कुछ और यहाँ पे खास इंपॉर्टेंट नहीं है। विनोद जी को लेकर इंपॉर्टेंट है दोस्तों, विस्तारा ने सैटरडे को अनाउंस किया कि विनोद कानन जी जो है वो सीईओ है जो कि एयरलाइंस के बनने वाले हैं। ओके गाइस, चलिए तो पहले यहाँ पे लेसी करके एक पर्सन थे जो कि यहाँ पे सीईओ थे, अभी विनोद जी है जो कि यहाँ पे बनने वाले हैं, है ना। चलो यहाँ पे आप देख सकते हैं 2013 के अंदर ही विस्तारा की शुरुआत करी गई थी। 2015 में ऑपरेशन स्टार्ट हुआ, आईजीआई के अंदर है, और 50 के आसपास इनके पास में फ्लाइट है। टाटा सन्स जो टाटा है ना वो इसके मालिक है, इक्यावन परसेंट हिस्सेदारी उन्हीं के पास है। सिंगापुर एयरलाइंस और टाटा ने मिलकर विस्तारा लॉन्च करी थी। ऐसा नहीं है कि टाटा के पास में सिर्फ विस्तारा ही है, विस्तारा के अलावा एयर एशिया के अंदर भी इनकी हिस्सेदारी है। इसके अलावा एयर इंडिया तो आपको मालूम ही है।
ठीक है, एयर इंडिया तो आपको मालूम ही है, एयर इंडिया तो अभी इन्होंने खरीद ही ली है पूरी की पूरी। ओके, तो तीनों के अंदर जो है वो टाटा की ही हिस्सेदारी है। चलिए, भास्कर भट्ट इसके चेयरमैन है, विनोद जी तो अभी इसके सीईओ है जो कि बनाया गया है। प्रॉफिट अगर आप देखोगे तो 1800 करोड़ के लॉस के अंदर है 2020 में, 900 के आसपास एम्प्लॉय है जो कि काम करते हैं। द हिंदू के आज के न्यूज़पेपर के बारे में बात करें तो सबसे पहले दोस्तों आपको मालूम है नीट पीजी वाले मुद्दे के ऊपर काफी बड़ा प्रोटेस्ट हुआ था। दो वीक तक डॉक्टर्स ने जो है वो काफी प्रोटेस्ट किया था और उसके बाद में लाठीचार्ज हुआ, काफी क्रिटिसिज्म भी हुआ उस चीज को लेकर। तो सरकार ने क्या करना था कि सुप्रीम कोर्ट में बताना था कि 8 लाख रुपए क्राइटेरिया कैसे हमने डिसाइड किया है, है ना, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के अंदर। तो उसके अंदर काफी टाइम लगा दिया गया था, लेकिन इस प्रोटेस्ट होने के बाद में तुरंत सरकार ने एक्शन लिया और कल के कल जो है वो गवर्नमेंट की कमेटी ने रिपोर्ट है जो कि सुप्रीम कोर्ट में सबमिट कर दी और ये बोल दिया कि भैया ये जो इनकम का क्राइटेरिया हमने 8 लाख रुपए रखा है ना, ये बहुत ही रीजनेबल है अगर ईडब्ल्यूएस कोटा के बारे में बात की जाए तो। तो सबसे इंपॉर्टेंट यही है, इसके बारे में बात करेंगे। सेंसस का पहला फेज और एनपीआर का डाटा जो है वो काफी मिसमैच है, वो बताया गया है। इसके अलावा यहाँ पे यूपी इलेक्शन को लेकर है, यहाँ पे तालिबान को लेकर है, यहाँ पे दिल्ली को लेकर है, ओके, और यहाँ पे भी क्राइम को लेकर है। तो ये इसके अलावा कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है। गवर्नमेंट ने दोस्तों क्या किया है, रिपोर्ट सबमिट कर दी सुप्रीम कोर्ट में और बोल दिया गया है कि ईडब्ल्यूएस का जो 8 लाख रुपए का फैमिली इनकम का जो क्राइटेरिया है वो बहुत ही रीजनेबल है अगर हमें रिजर्वेशन एडमिशन में और जॉब में अवेलेबल करवानी है तो। ओके, यहां पे प्रॉब्लम ये थी कि आ, इसको कोरिलेट किया जा रहा था। जैसा आपको मालूम है ओबीसी जो है ना, ओबीसी का क्रीमी लेयर का क्राइटेरिया जो है ना वो भी 8 लाख रुपए है। तो ये पूछा गया सरकार से कि आपने इसको कॉपी पेस्ट तो नहीं मार दिया, तो यहां पे कमेटी के द्वारा बोला गया है कि नहीं, हमने कॉपी पेस्ट बिल्कुल भी नहीं मारा है। ओडब्ल्यूएस की ओबीसी की जो क्रीमी लेयर है इसके अंदर जो है वो आपकी एग्रीकल्चर इनकम, बाकी सारी इनकम जो है वो एक्सक्लूड होती है, लेकिन हमने इस वाले के अंदर ईडब्ल्यूएस के अंदर इसको इंक्लूड है जो कि करी है। समझ गए मेरी बात? तो ये बात इनके द्वारा बोली गई और इन्होंने बोला है कि आज के टाइम को देखते हुए 8 लाख रुपए जो है वो बहुत ही रीजनेबल है और ईडब्ल्यूएस के अंदर ओके, और भी कई सारे क्राइटेरिया है जो कि हमने रखे हुए हैं, जैसे कि जमीन है, घर है, वो सब भी हमने रखे हुए हैं जो कि आपके ईडब्ल्यूएस के, जो कि आपके ओबीसी क्रीमी लेयर के अंदर नहीं है। तो इस तरीके से दोनों को डिफ्रेंशिएट किया गया है। समझ गए? अगर मैं ओबीसी क्रीमी लेयर में ये होता है कि आप 8 लाख रुपए पर इनकम कमा रहे हो, है ना, समझ गए, तब आप एक्सक्लूड होते हो। लेकिन इसमें क्या है, ईडब्ल्यूएस के अंदर यह है कि अगर आपकी इनकम ही नहीं है तो आप ईडब्ल्यूएस के अंदर इंक्लूड है जो कि करे जाओगे। तो इसके अंदर बताया गया है कि ओबीसी के अंदर हम क्रीमी लेयर में इनकम जो है salary, agriculture, traditional artisan profession, ये सब भी इंक्लूड किया गया है। लेकिन हमने इसके अंदर जो है ना इंक्लूड नहीं होता ओबीसी क्रीमी लेयर में, लेकिन हमने ईडब्ल्यूएस के अंदर ये सारे के सारे सोर्सेज जो है फार्मिंग वार्मिंग वाले भी इंक्लूड है जो कि करे हैं। तो दोनों को डिफ्रेंशिएट करके मतलब सरकार ने कुल मिला के बता दिया। हालांकि ऐसा कोई सॉलिड क्राइटेरिया या फिर सॉलिड कोई रिसर्च या कोई पेपर्स ऐसे जो है वो सरकार ने दायर नहीं करे हैं। अब सुप्रीम कोर्ट इसको लेकर कितना आ, इसको एक्सेप्ट कर पाएगा ये तो आने वाले दिनों के अंदर ही पता लगेगा मतलब। ठीक है, चलो आगे बात करते हैं पेज नंबर पांच। यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट है हमारे लिए वो बात करेंगे तेलंगाना को लेकर। तेलंगाना दोस्तों टॉप राज्य बन चुका है open defecation free plus list के अंदर। ओके, तेलंगाना जो है कंट्री में नंबर वन के ऊपर है। अगर ओडीएफ प्लस विलेज की बात की जाए तो under the Swachh Bharat mission programme two जो कि दिसंबर इकतीस तक चलाया गया था। ऐसा बताया गया है कि तेलंगाना में जो 14,200 गांव है ना, उसमें से 13,737 गांव जो है वो किस कैटेगरी में, ओडीएफ प्लस कैटेगरी के अंदर है जो कि आ चुके हैं। उसके बाद सेकंड नंबर पे तमिलनाडु बताया गया है, थर्ड के ऊपर कर्नाटका है जो कि बताया गया, उसके बाद गुजरात है। समझ गए। तो तेलंगाना ने जो है नया पंचायती राज एक्ट है वो भी स्टार्ट किया था तेलंगाना गवर्नमेंट के द्वारा। उसके बाद बहुत ही अच्छे रिजल्ट है जो कि तेलंगाना के द्वारा बताए गए हैं। ठीक है गाइस, अब ये होता क्या है इसके बारे में जानेंगे कि ओडीएफ प्लस क्या होता है, ओडीएफ प्लस प्लस क्या होता है। देखो ओडीएफ के अंदर ओपन डिफिकेशन में तो क्या था कि भाई कोई भी खुले में जो है वो शौच नहीं करेगा, वो टॉयलेट घर पे बनाएगा और वही उसी को यूज करेगा। तो ये तो था ODF simple open defecation free. जब प्लस और प्लस प्लस के बारे में बात करी गई तो प्लस का मतलब ये हो गया, ठीक है, क्या प्रॉपर मेंटेनेंस करोगे टॉयलेट फैसिलिटीज की, सेफ कलेक्शन करोगे, है ना, ट्रीटमेंट डिस्पोजल जो भी है, है ना, स्लज है सीवेज है, उनका ध्यान रखोगे। समझ गए मेरी बात। तो कुल मिला के ओडीएफ प्लस में तो फोकस किया गया था टॉयलेट विद वाटर मेंटेनेंस और हाइजीन के ऊपर, लेकिन जो ओडीएफ प्लस प्लस क्राइटेरिया है, हालांकि तेलंगाना ने इस वाले क्राइटेरिया में नंबर वन पे आया, वो प्लस प्लस के बारे में बात नहीं करी गई नहीं करी गई है, लेकिन सरकार ने इसके बारे में बताया था कि ओडीएफ प्लस प्लस का मतलब है जब आप टॉयलेट के स्लज और उसके मैनेजमेंट के ऊपर भी काम करते हो। पहले वाले में तो बोला गया ओडीएफ में सिर्फ टॉयलेट बनाना है, ओडीएफ प्लस में बोला गया कि भैया उसको मेंटेन भी करो, तीसरे में बोला गया कि आप वेस्ट को मैनेजमेंट भी सीखो। तो ये तीन क्राइटेरिया इसके अंदर रखे गए हैं। 2019 में ही दोस्तों अनाउंस किया गया था वाटर प्लस। ओके, तो वाटर प्लस का मतलब यही था कि ऐसे कोई भी टॉयलेट जिनको पानी जिनको पानी भी हो, पानी को रीयूज भी किया जा सके। गवर्नमेंट का फोकस था वाटर कंजर्वेशन के ऊपर, रीयूज के ऊपर, जल शक्ति अभियान के तहत। और यूनाइटेड नेशन का जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल सिक्स है, clear water, clean water and sanitation, उसको पूरा करने के लिए शुरुआत है जो कि इसकी वाटर प्लस की करी गई थी। बैकग्राउंड की बात करें तो पहले तो फेज वन लॉन्च किया गया था स्वच्छ भारत मिशन का, जिसमें बोला गया कि भाई 99% जो सिटीज है वो ओडीएफ हो चुकी है मिनिस्ट्री ऑफ हाउसिंग और अर्बन अफेयर के द्वारा। समझ गए। उसके बाद में हुआ क्या कि इसके अंदर एक कुछ लूपहोल भी देखने को मिले, जैसे कि पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी थी अर्बन डेवलपमेंट की, उसने लोकसभा के अंदर दोस्तों रिपोर्ट पब्लिश करी जिसमें बताया कि यहाँ पे जितने भी राज्य बताए गए ना वो थ्योरेटिकली है, प्रैक्टिकली वहां पे उतनी ज्यादा चीजें देखने को नहीं मिली है।
ओके, तो यहाँ पे not matching with the assign timeline, timeline के साथ में मैच भी नहीं है और ग्राउंड सिचुएशन भी काफी अलग है। 2024 तक इसको कंप्लीट करने के लिए बोला गया था, ठीक है। तो ये पार्लियामेंट के अंदर हुआ है। आगे बात करते हैं पेज नंबर 9। यहाँ पे दोस्तों बात करने वाले हैं हम लोग नेशनल एयर स्पोर्ट्स पॉलिसी के बारे में। ओके, इसके बारे में बात करेंगे। इसके अलावा तो कुछ खास और यहाँ पे इंपॉर्टेंट नहीं है। मिलान नाम की एक्सरसाइज भी जो है वो अभी करवाई जाएगी फरवरी के अंदर, तब फरवरी में बात करेंगे इसके बारे में। नेवल एक्सरसाइज होती है मिलान, कई सारे कंट्रीज है जो कि पार्टिसिपेट करते हैं। चलिए, तो यहाँ पे वो याद है क्या आदमी आपको, भाई लैंड करा दे, वो वीडियो देखा ही होगा आप सभी ने, भाई लैंड करा दे, भाई पांच सौ रुपये एक्स्ट्रा ले लियो भाई <laughs> लैंड करा दे। तो जब भी पैराग्लाइडिंग दिखती है ना तो सबसे पहले वो बंदा याद आता है, मतलब यार बहुत ही खतरनाक आदमी था। तो <laughs> अभी क्या हुआ है आपको मालूम है कि अगर आप कहीं पर भी जाते हो ना हिली एरियाज के अंदर, अगर आप मसूरी जाओगे, मनाली जाओगे, रोहतांग जाओगे, तो बहुत जगह पे आपको क्या होता है कि पैराग्लाइडिंग करवाई जाती है, वाटर, ये एयर स्पोर्ट्स होते हैं, नेशनल है ना, एयर स्पोर्ट्स होते हैं बहुत जगह के ऊपर। इसके अंदर आपके आ, क्या बोलते हैं, बहुत एक्रोबैटिक्स होते हैं, है ना, एरो मॉडलिंग होता है, amateur build and experimental aircraft होते हैं, बलूनिंग होती है, ड्रोन्स यूज करते हैं, हैंग ग्लाइडिंग है, पैराग्लाइडिंग है, माइक्रो लाइटनिंग लाइटनिंग है, पैरामोटरिंग है, स्काई डाइविंग है, विंटेज एयरक्राफ्ट है, ऐसे बहुत सारे स्पोर्ट्स है जो कि देखने को मिलते हैं। अब हमारे यहाँ पे क्या रेगुलेशन बहुत ही ज्यादा खस्ता हाल है उन लोगों के, है ना। कोई भी दो बंदे, मतलब ना तो कोई प्रॉपर क्राइटेरिया है, तो पता नहीं मतलब कब ये बंदा ये यहाँ पे उड़ रहा है और ये बंदे का जो है वो खुले ही नहीं, उसके बाद पता लगा <laughs> और नीचे जाके गिर गए दोनों के दोनों। तो थोड़े से क्राइटेरिया लचर है। अभी हम लोग इस स्पोर्ट्स के अंदर इतने ज़्यादा रेगुलेशंस, पैरामीटर्स वो इतने हाई लेवल पे ऊपर नहीं रखे हैं, लेकिन इनको प्रॉपर तरीके से मेंटेन करने की बहुत ज़रूरत है। ओके, और ये मेंटेन तब होते हैं तब आप इसको एक प्रॉपर तरीके से स्पोर्ट्स के तौर पे देखते हो, तब लोग इसमें करियर बनाते हैं, इसमें साइंस आती है, इसमें टेक्नोलॉजी आती है, इसमें इंटरनेशनल पैरामीटर्स के स्टैंडर्ड को मेंटेन किया जाता है, तब जाके चीजें होती है। तो गवर्नमेंट ने संडे को दोस्तों एक ड्राफ्ट रिलीज किया है national policy for air sports country के अंदर, ताकि क्या कर सके, इन सारी सर्विसेज को, इक्विपमेंट को रजिस्टर कर सके, और अगर कोई गलत तरीके से यूज कर रहा है तो पेनल्टीज का भी वो लायबल है जो कि हो सके। ओके, तो टीयर टू गवर्नेंस स्ट्रक्चर है जो कि इनको लेकर बनाया जा रहा है। एक air sports federation of India, ये अपेक्स बॉडी है, ए एस एफ आई, ये बॉडी है जो कि बनाई जाएगी और एयर स्पोर्ट के ऊपर काम करेगी, और जो मैंने स्पोर्ट्स बताया ना इनके ऊपर मिलकर काम करेगी। अंडर द सिविल एविएशन के अंडर में ये काम करेगी, और जो इंटरनेशनल हेडक्वार्टर है लुसैन के अंदर इनका एयर का, एयर स्पोर्ट्स का, उनके साथ में मिलकर एक प्लेटफॉर्म भी बनाएगी ताकि इसको प्रॉपर एक स्पोर्ट्स का रूप है जो कि दिया जा सके। रेगुलेशन करना, सर्टिफिकेशन करना, कंपटीशन करवाना, अवार्ड्स कर देना, पेनल्टीज भी डिसाइड करना, ये सारे काम है जो कि इसके अंदर करे जाएंगे। समझ गए। सेफ्टी पैरामीटर है, इक्विपमेंट है, इंफ्रास्ट्रक्चर है, पर्सनल एंड ट्रेनिंग है, ओके, डिसिप्लिन एक्शन है, ये सारी सारी चीजें हैं जो कि करवाई जाएगी। समझ गए। रजिस्ट्रेशन की बात करें तो सब चीजों को रजिस्ट्रेशन यहाँ पे प्रॉपर तरीके से करवाना पड़ेगा। तो बहुत जगह पे ये स्पोर्ट्स है जो कि होते हैं, जैसे कि एक वो है बीर बिलिंग हिमाचल प्रदेश में, गैंगटॉक में भी है, और हडपसर महाराष्ट्र में, वेगमोन केरला में, वहां पे कंट्रोल जोन है जो कि इनको बनाया जाएगा। स्कूल कॉलेज में एंकरेज किया जाएगा कि भाई इनको एयर स्पोर्ट्स के तौर पे लीजिए, करिकुलम में इंक्लूड किया जाएगा, पार्टिसिपेशन को बढ़ाया जाएगा। ठीक है गाइस, चलो ठीक है, ऑल राइट। बहुत खतरनाक वीडियो तैयार होता है भाई, लाइन करा दे। चलो आगे बात करते हैं पेज नंबर 10 को लेकर। ठीक है गाइस, पेज नंबर 10 के बारे में बात करें तो यहाँ पे 6 लाख बच्चे हैं जिन्होंने रजिस्ट्रेशन कर लिया है वैक्सीनेशन के लिए, बहुत अच्छी बात है। हमारे लिए जो यहाँ पे इंपॉर्टेंट है वो बिल्कुल ये वाली न्यूज इंपॉर्टेंट है दोस्तों। बंगाल पहला राज्य बन चुका है इंडिया के अंदर जिसने थर्ड वेव के मद्देनजर जो है वो काफी स्ट्रिक्ट रिस्ट्रिक्शन है जो कि लगा दिया है। वेस्ट बंगाल ने दोस्तों अकेडमिक इंस्टीट्यूशंस, पार्क, जिम सब कुछ है जो कि यहाँ पे शटडाउन है जो कि कर दिया है। यूके से आने वाली फ्लाइट को सस्पेंड कर दिया है, नाइट क्लब्स के ऊपर भी इंपोजिशन जो कि लगा दी है, लोकल ट्रेन है, मेट्रो सर्विसेज है, ठीक है, इन सबको भी यहाँ पे इन्होंने बंद कर दिया है। स्टेट गवर्नमेंट प्राइवेट जो एस्टेब्लिशमेंट है, जो कंपनीज है, वहाँ पे 50% ऑक्यूपेंसी से चलाई जा रही है। Swimming pool, gym, spa, beauty parlour, salon, है ना, ये सब वेलनेस सेंटर, इन सबको क्लोज डाउन कर दिया है। अब देखते हैं, देखो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट यही है कि वैसे खैर अभी लॉकडाउन करने का अगर पूछा जाए तो वैसे जेनुअनली जरूरत है नहीं लॉकडाउन करने की, क्योंकि इकोनॉमी की हालत बहुत ज्यादा खराब है। गरीब की हालत तो जो लोग रेडी पे काम करते हैं, जो लोग है ना छोटी मोटी दुकानें चलाते हैं, उनका बहुत ज्यादा मुश्किल है जो कि 2 साल रहा है। लॉकडाउन लगवाने की अभी जरूरत इसलिए नहीं है क्योंकि ओमिक्रॉन साउथ अफ्रीका के द्वारा भी रिपोर्ट दी गई है कि वहां पे डेथ और हॉस्पिटलाइजेशन बहुत ही लो है, केसेस ज्यादा जरूर स्प्रेड है जो कि हुए हैं। तो हमें टेस्टिंग के ऊपर फोकस करना चाहिए और लोगों को जो है वो आइसोलेट या क्वारंटाइन के ऊपर फोकस करना चाहिए रेदर लॉकडाउन से। ठीक है, तो लॉकडाउन आज के टाइम पे एक पॉलिटिक्स का टूल बन चुका है रेदर की जनता के फेवर की फेवर की बात की जाए तो। ये रियलिटी है, मतलब है ना, मतलब जिस भी स्टेट या पॉलिटिकल पार्टी को ऐसा लगता है कि लॉकडाउन लगाने से उनके इलेक्शन में फायदा होगा या नुकसान होगा। चलो वेस्ट बंगाल में तो खैर इलेक्शन हो चुके हैं, अलग कहानी है, लेकिन बाकी सारे स्टेट्स में सेंटर के अंदर यही कहानी बन चुकी है। चलो आगे बात करें दोस्तों तो यहाँ पे बात करेंगे हम लोग दोस्तों साउथ अफ्रीका के पार्लियामेंट के अंदर आग लग गई, जैसे कि हमारी लोकसभा है ना, वैसे ही दोस्तों वहां की नेशनल असेंबली है, तो पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय हो चुकी है, कोई कैजुअलिटी नहीं हुई है। अच्छी बात यह है, सेफ्टी स्ट्रक्चर जो है वो काफी हद तक जो है टूटू जो थे ना, जिनके अभी रिसेंटली मृत्यु हुई थी, हाँ, उनके जो बरी किया गया था वहां के साइड तक जो है वो पहुंच गया। आप देख सकते हैं पूरी तरीके से आग लग गई। ये जो बिल्डिंग है दोस्तों बहुत ही पुरानी है, 1884 के अंदर ये बिल्डिंग है जो कि बनाई गई थी। आपको शायद पता होगा कि पहले साउथ अफ्रीका में इलेक्शन नहीं होते थे, 1994 में जाकर ही यहाँ पे इलेक्शन होने लगे हैं। उससे पहले यहाँ पे क्या था कि जो व्हाइट माइनॉरिटी थी ना, वही यहाँ की गवर्नमेंट सेलेक्ट किया करते थे। पहले तो व्हाइट लोग हैं जो कि साउथ अफ्रीका में माइनॉरिटी थे, मतलब उनकी जनसंख्या कम थी, वो लोग ही वोट करके वहां के सरकार को बनाया करते थे। 1994 तक ऐसा ही था, समझ गए। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे क्या हुआ, इलेक्शंस होने लगे और असेंबली और काउंसिल यहाँ पे जैसे कि हमारा है ना, हमारे यहाँ पे स्पीकर होते हैं लोकसभा के, चेयरमैन होते हैं राज्यसभा के, उसी प्रकार से यहाँ पर भी काउंसिल है और एक असेंबली है। काउंसिल इनकी राज्यसभा जैसी है हमारे और लोकसभा जैसी इनकी असेंबली है। 490 इनके यहाँ पे सीटें हैं। यहाँ पर भी उसी तरीके से है। ओके, एक पॉलिटिकल पार्टी एएनसी है जो कि मेजॉरिटी है और दूसरी जो है अपोजिशन की हालत बहुत ही खराब है, जैसे कि हमारे यहाँ पर भी अपोजिशन की हालत बहुत ही खराब है। कुछ इसी तरीके का स्ट्रक्चर आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। ठीक है गाइस, तो अब यहाँ पे आग जो है वो किस कारण से लगी है उसके लिए उसके बारे में नहीं बताया गया है। एक आदमी को अरेस्ट जरूर किया गया है, लेकिन यहाँ पे अभी तक इंक्वायरी जो है वो बिठाई गई है। रामफोसा जी है जो कि अभी यहाँ पे प्रेजेंट है, तो उनके द्वारा भी इंक्वायरी की बात करी गई है। ठीक है, चलिए आगे बात करें इंडियन एक्सप्रेस को लेकर, तो देखिए यहाँ पे सबसे बड़ी बात है कि सेंटर जो हमारे फर्स्ट वेव निकल गई, दूसरी वेव निकल गई, लेकिन फिर भी हमने हेल्थ के ऊपर ध्यान नहीं दिया, स्ट्रक्चर के ऊपर। मात्र 20% से भी कम फंड है जो कि बेड आईसीयू के ऊपर खर्चा किया गया है। मतलब सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये, कोविड आया that is not the problem, वो तो खैर पूरी दुनिया में आया, उसमें हमारी क्या गलती है, लेकिन हम लोग हमारे हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर पे ध्यान नहीं दे, ये सबसे बड़ी समस्या है। ओके, तो जरूरी था कि हमारे जितने भी हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर है, इंफ्रास्ट्रक्चर है ना, उसको इंप्रूव किया जा सके मैक्सिमम। चलिए इस फ्रंट पेज की बात करें तो यहाँ पे कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है, जनसत्ता में भी सेम न्यूज है। यहाँ पे नेक्स्ट न्यूज है जो कि डीआरडीओ के फाउंडेशन को लेकर है। सिक्सटी फोर्थ फाउंडेशन डे दोस्तों डीआरडीओ का जो है वो 1 जनवरी को मनाया गया। आपको मालूम है देश के सबसे प्रेस्टिजियस रिसर्च इंस्टीट्यूट है डेवलपमेंट, जो कि Defence के ऊपर काम करता है। सिग्निफिकेंट रोल इन्होंने कोविड नाइनटीन में भी प्ले किया। 850 ऑक्सीजन प्लांट, कोविड के हॉस्पिटल, पीएम केयर फंड से कुछ पैसे मिले जिससे इन्होंने काम किया है ना, मेडिसिन भी बनाई इन्होंने, काफी सारा काम जो कि डीआरडीओ के द्वारा करा गया। Defence इंडस्ट्री के साथ में मिलकर डेवलपमेंट प्रोडक्शन किया। ओके, रिसर्च के ऊपर 175 ऐसे टेक्नोलॉजी ट्रांसफर है जो कि 2021 के अंदर इन्होंने करे हैं। 1958 के अंदर दोस्तों इसका फॉर्मेशन किया गया था। नेहरू जी का सपना था कि देश में एक ऐसी प्रेस्टिजियस Defence ऑर्गेनाइजेशन होनी चाहिए जो कि देश के अंदर जो है वो Defence इक्विपमेंट बनाए और विदेश के देशों को बेचे। तो उसी को लेकर डीआरडीओ का फॉर्मेशन किया गया। दो ऑर्गेनाइजेशन थी, directorate of technical development and production और एक टेक्निकल डेवलपमेंट एस्टेब्लिशमेंट, दोनों को मिलाकर जो है ना इसका फॉर्मेशन किया गया। ठीक है गाइस, 1979 में defence research and development service का भी फॉर्मेशन किया गया, जहां पे ग्रुप ए के ऑफिसर साइंटिस्ट है जो कि होते हैं। ओके, 5000 साइंटिस्ट है जो कि आपको देखने को मिलेंगे डीआरडीएस में, और 25,000 है जो कि उनके सबऑर्डिनेट्स है जो कि आपको देखने को मिलेंगे। प्रॉब्लम क्या थी डीआरडीओ के साथ में, इशू क्या है कि हम लोग दुनिया के सबसे बेस्ट ऑर्गेनाइजेशन इसको क्यों नहीं बना पाए। यस डेफिनेटली हमारे देश की तो बेस्ट ऑर्गेनाइजेशन है, लेकिन अगर दुनिया की अगर मैं Defence के रिसर्च इंस्टीट्यूट की बात करूं तो हम लोग स्टैंड नहीं कर पाते। क्यों? बजट सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। ठीक है, स्टैंडिंग कमेटी ने Defence की 16-17 में भी बोला था कि बहुत ही इनएडिक्वेट बजट है जो कि डीआरडीओ के पास में है। जब तक पैसा नहीं होगा तब तक रिसर्च कैसे करेंगे।
जहां पे 2011-12 में छह पर, पौने छह परसेंट के आसपास का शेयर था Defence के बजट में, 14 तक आते आते ये साढ़े पांच परसेंट रह गया। इसके अलावा रेवेन्यू कमिटमेंट जो थे वो भी बहुत पीछे चले गए, इनएडिक्वेट दोस्तों मैन पावर क्रिटिकल एरियाज में। इसके अलावा कॉस्ट एस्केलेशन लॉन्ग डिले जो डिमांड में हो रहा है, ओके। इसके अलावा 60 साल हो चुके हैं बने हुए, लेकिन आज भी दोस्तों हम लोग इंपोर्ट जो है वो बहुत ज्यादा करवा रहे हैं। ग्लोबल इंपोर्ट हम लोग 12% के आसपास है, ठीक है। हमने पृथ्वी और अग्नि मिसाइल्स भी बनाई, लेकिन हम लोग इनको और जो दुनिया की बेस्ट रेंज तक लेके जा सकते थे वो हम लोग नहीं लेके जा पाए अभी तक। अब हम लोग अग्नि 5 6 तक पहुंचे हैं, जो कि दस एक हजार किलोमीटर तक बोली जाती है, पहुंच जाएगी। लेकिन फिर भी हमने बहुत पहले काम कर लिया था, लेकिन उस स्पीड से काम आगे नहीं बढ़ा। आप देख सकते हैं 58 में फॉर्मेशन हुआ, दिल्ली में हेडक्वार्टर है, 30,000 एम्प्लॉइज है, 5,000 साइंटिस्ट और 12,000 करोड़ का आसपास का बजट है। राजनाथ सिंह जी अभी हमारे मिनिस्टर ऑफ Defence है, सतीश रेड्डी जी जो है अभी चेयरपर्सन है। आगे बात करते हैं पढ़े भारत कैंपेन। तो एक नया कैंपेन है जो कि लॉन्च किया गया दोस्तों एजुकेशन मिनिस्टर धर्मेंद्र प्रधान जी के द्वारा, पढ़े भारत। पढ़े भारत में क्या क्या बोला गया है कि भाई हमें लर्निंग लेवल जो है ना स्टूडेंट का वो इंप्रूव करना है, समझ गए। लर्निंग लेवल आपको मालूम है आज के टाइम पे हमारे स्कूलों की हालत है कि पांचवी का बच्चा दूसरे की किताब को रीड नहीं कर सकता, आठवीं का बच्चा, हमारे देश के 70% बच्चे जो है आज के टाइम पे आठवीं क्लास का बच्चा जो है वो पांचवी क्लास की किताब को भी नहीं पढ़ सकता है, रीडिंग नहीं कर सकता, समझ नहीं सकता। ओके, पांचवी का दूसरी क्लास के बच्चों को नहीं पढ़ सकता। हमारे यहाँ पे लिटरेसी का मतलब है who can read and write, जो कि लिख सके और पढ़ सके। अब लिखने पढ़ने वाला तो ये कि 10वीं तक पढ़, लिखना और पढ़ना तो बच्चा कैसे ना कैसे करके सीख ही जाता है, उसी को लिटरेट है जो कि हमारे यहाँ पे माना जाता है। जरूरी है लिटरेट की भाषा ही बदलनी जरूरी है। डेफिनेटली हमारा जो लिटरेसी रेशियो है वो 90% से, लिटरेसी रेट 90% से घट के 30% पे आ जाएगा, लेकिन वो क्या होगा, जेन्युइन होगा। तो ये भी थोड़ा इंप्रोवाइज करने की जरूरत है। Critical thinking, vocabularies, ability to express in writing and verbal forms, है ना, ये सब चीजें करने के लिए, इंप्रोवाइज करने के लिए इस कैंपेन को लॉन्च किया गया है। इस कैंपेन में बस प्रॉब्लम ये है कि इसको 100 डेज का ही कैंपेन है, इसको तो क्या हमेशा के लिए ही चलते रहना चाहिए, मतलब ये, ठीक है। तो जो भी बच्चे बाल वाटिका में 8वीं क्लास में पढ़ते हैं ना, उनको इसमें इंक्लूड किया जाएगा। 100 दिन का कैंपेन है, 14 वीक के अंदर इसको कवर किया जाएगा, ठीक है गाइज। चलिए, ठीक है, ऑल राइट। इसके अलावा तो कुछ खास यहाँ पे इंपॉर्टेंट नहीं है। और 21 फरवरी को इंटरनेशनल मदर टंग डे जो है 21 फरवरी को मनाया जाता है, उसके साथ में इसको रीजनल लैंग्वेजेस के साथ में भी कोलैबोरेट किया जाएगा, रीजनल लैंग्वेजेस में भी सिखाने की बात करी जाएगी, ठीक है। यह दिन भारत में कहानी पढ़ो अपनी भाषा में, ये कैंपेन भी साथ में सेलिब्रेट है जो कि किया जाएगा, कहानी पढ़ो अपनी भाषा में। चलो आगे बात करते हैं, स्टेटहुड डिमांड है जो कि पुडुचेरी के द्वारा करी गई है। रिसेंटली जो सीएम है पुडुचेरी के, उन्होंने दोस्तों स्टेट बनाने की डिमांड है जो कि करी है। बहुत टाइम से एक लॉन्ग पेंडिंग इश्यू है पुडुचेरी का, वो भी राज्य है जो कि बनना चाहता है ताकि एम्प्लॉयमेंट पोटेंशियल आगे बढ़े, ओके, इंडस्ट्रीज आगे बढ़े, इंफ्रास्ट्रक्चर आगे बढ़े, टूरिज्म को आगे लेके जाए। देखो एक्चुअली होता क्या है कि जो भी यूनियन टेरिटरीज है ना, जैसे दिल्ली भी एनसीटी है, सभी चाहते हैं कि राज्य बन जाए। राज्य बन जाने से क्या होता है कि पावर्स आ जाती है काम करवाने के, अदरवाइज सारी पावर सेंटर में होती है।
सेंटर के साथ में कोरिलेट करना बहुत ही मुश्किल होता है। ओके, तो यूटी क्या एक ऐसा फेडरल टेरिटरीज है जो उनको बनाया गया है जो कि बहुत ही छोटे थे, इंडिपेंडेंट नहीं हो सकते थे या फिर बहुत ज्यादा डिफरेंट थे कल्चरली, ज्योग्राफिकली, उनको मर्ज किया गया था आसपास के स्टेट के साथ में। ओके, और क्योंकि वो बहुत ज्यादा फाइनेंशियली वीकर थे, पॉलिटिकली अनस्टेबल थे, उनके साथ में मिलाया गया था। इस रीजन की वजह से दोस्तों क्या हुआ कि ये कभी भी सेपरेट है ना एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट इनको नहीं बनाया गया, इसलिए इनको सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा ही दोस्तों रूल करने के लिए बोला गया। यूटी जो है वो प्रेसिडेंट के द्वारा एडमिनिस्ट्रेट होते हैं, मतलब प्रेसिडेंट जो है वो यहाँ पे एक एलजी है जो कि अपॉइंट करते हैं प्रेसिडेंट, और उनके माध्यम से ही रूल है जो कि किया जाता है। पुडुचेरी, जम्मू कश्मीर, दिल्ली ये एक्सेप्शन से बाकी यूनियन टेरिटरी से, क्योंकि यहाँ पे लेजिस्लेटिव असेंबली है जो कि बना रखी है, क्योंकि पार्शियल स्टेटहुड का इनके पास में खिताब है। पार्शियल स्टेटहुड मतलब थोड़ा बहुत स्टेट के भी इनको क्राइटेरिया है जो कि इनके अंदर एड ऑन करे गए। राइट नाउ हमारे देश में आठ यूटीज है जो कि देखने को मिलती है। जब 1949 में दोस्तों जब हमारा फेडरल स्ट्रक्चर बना था ना, तो हमने चार पार्ट में हमारे देश को डिवाइड किया था। एक ऐसे राज्य थे पार्ट ए में जो कि ब्रिटिश प्रोविंस, पहले ब्रिटिश प्रोविंस हुआ करते थे, जो कि जिसके गवर्नर और लेजिस्लेटिव बनाए गए। पार्ट बी में वो राज्यों को इंक्लूड किया गया जो कि पहले प्रिंसली स्टेट थे, राजा राजा वाजा थे। पार्ट सी में कमिश्नर्स बनाए गए और पार्ट डी में अंडमान निकोबार और इनको डाला गया। तो जब यूनियन टेरिटरी की बात हुई, जब स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट आया, आपको मालूम है ना स्टेट रीऑर्गेनाइज किए गए थे 1956 में, क्योंकि एबीसीडी वाला स्ट्रक्चर चल नहीं पाया। उसके बाद में लैंग्वेज के ऊपर भी राज्य बनाने की डिमांड हो गई आंध्रा के द्वारा, बॉम्बे गुजरात के द्वारा। तो फिर क्या हुआ कि लैंग्वेज के बिहाफ के ऊपर जो है पहला राज्य का आंध्र का फॉर्मेशन हुआ, ठीक है। तो रीऑर्गेनाइज किया गया, फिर दो पार्ट में डिवाइड कर दिया गया, या तो राज्य होगा या फिर यूटी होगा। तो ये जो सी और डी है ना, इनको मिलाकर दोस्तों यूटी है जो कि बनाया गया था, समझ गए। सेवंथ अमेंडमेंट एक्ट 1956 के द्वारा यूटी वाला कंसेप्ट है जो कि अमेंड इसको इंक्लूड किया गया। इसमें लिंग्विस्टिक और कल्चर रीजन जो है वो प्राइमरी बेसिस माने गए थे नए राज्य क्रिएट करने के लिए। बाकी और भी कई सारे फैक्टर थे, लोकल रिसोर्सेज और भी बहुत सारी चीजें थी जिससे राज्यों को जो है वो इंक्लूड किया गया, ठीक है गाइज। चलो बाकी तो कुछ इसमें इंपॉर्टेंट नहीं है। ये जो पावर है किसी भी यूनियन टेरिटरी को राज्य बनाना, वो आपको मालूम है आर्टिकल वन से लेकर वन से लेकर फोर के बीच में जो है पार्लियामेंट के पास में मानी जाती है। आर्टिकल दो यही बोलता है कि पार्लियामेंट जो है वो किसी भी राज्य को बना सकता है। आर्टिकल थ्री भी यही बोलता है ओके कि किसी का साइज छोटा बड़ा कर सकता है, नाम चेंज कर सकता है, बाउंड्री चेंज कर सकता है, लेकिन ये पार्लियामेंट के अंदर ही होगा, आर्टिकल दो और तीन। ओके चलो पुडुचेरी की बात करें तो दोस्तों पुडुचेरी जो है 1962 में फॉर्मेशन हुआ। चार ऐसी कॉलोनीज जो कि फ्रेंच कॉलोनीज थी उनको मिलाकर जो है वो पुडुचेरी, पहले इसका नाम पौंडीचेरी था, वो बनाया गया। जैसे कि पुडुचेरी तो है ही है, काराईकल है, ओके, कोरामंडल कोस्ट पे यनम है, ईस्टर्न कोस्ट के ऊपर माहे है, वेस्टर्न मलाबार कोस्ट के ऊपर केरला में दिख रहा होगा आपको एक, ठीक है, ये दो, ये तीन और ये चौथा कहाँ गया, ठीक है, चौथा भी इसी वाले एरिया में है। तो ये चार ये रहा, सॉरी चौथा, तो ये चार अलग अलग एरियाज जो है ना, इनको दोस्तों क्या करके इंक्लूड करके पुडुचेरी का फॉर्मेशन है जो कि किया गया था। ये सारे वो एरियाज है जहां पे फ्रेंच टेरिटरी, फ्रेंच लोगों का रूल है जो कि हुआ करता था। जैसे गोवा में पोर्चुगीज का था, वैसे इस वाले चार वाले एरिया में फ्रेंच का एरिया हुआ करता था। ठीक है, फ्रेंच ने क्या किया था, 1674 में एक लोकल आदमी से जमीनें जो है वो खरीद ली थी, क्योंकि वो भी अपनी कंपनी स्टैब्लिश है जो कि करना चाह रहे थे, जैसे कि ब्रिटिश और साथ में पोर्चुगीज ने करी है। फ्रेंच और डच के बीच में दोस्तों काफी लड़ाई भी हुई थी, डच भी लोग आ गए थे, डच लोग है ना नीदरलैंड के, वो भी आए थे यहाँ पे, उनके बीच में लड़ाई भी हुई थी। ओके, लेकिन ये पूरा फायदा सबसे ज्यादा पावरफुल यहाँ पे कौन रहे, सारी कंपनी की लड़ाई के अंदर ब्रिटिश लोग है जो कि लड़ाई में रहे, समझ गए। फाइनली 1962 के अंदर फ्रेंच की टेरिटरी इंडिया को जो है वो दे दी गई। ये कुछ एरिया जो है वो फ्रेंच के पास में, बाकी था छोटा छोटा सा एरिया जो कि हमारे पास आ गया। ओके, आगे बात करते हैं करंट अफेयर शॉर्ट्स को लेकर। तो चाइना ने दोस्तों एक पांच साल का प्लान लॉन्च किया है ताकि वर्ल्ड के रोबोटिक्स इनोवेशन में चाइना को लीडर बना सके। ओके, तो रोबोटिक्स के अंदर अब चाइना ने काम करना स्टार्ट कर दिया है और 20% ग्रोथ है जो कि आने वाले पांच साल के अंदर वो करेगा। ठीक है गाइस, ये इनके द्वारा बताया गया है। इसके अलावा यूपी का झांसी रेलवे स्टेशन का नाम बदल के वीरांगना लक्ष्मीबाई रेलवे स्टेशन है जो कि रख दिया गया है रानी लक्ष्मीबाई के नाम के ऊपर। ठीक है गाइस, इसके अलावा पहले मुगल सराय का दीनदयाल उपाध्याय और फैजाबाद का अयोध्या कैंट, ऐसे कई सारे नाम है जो कि चेंज करे गए हैं। कौन डीकॉक जो साउथ अफ्रीका के विकेट कीपर बैट्समैन है, उन्होंने भी रिटायरमेंट का अनाउंसमेंट कर दिया है, काफी जबरदस्त प्लेयर थे। ठीक है, इन्होंने वैसे टेस्ट क्रिकेट से करा है वैसे, है ना, ओडीआई खेलेंगे ये, टेस्ट क्रिकेट से इन्होंने किया है। इसके अलावा आज के दिन के इतिहास की बात करें, उन्नीस सौ, 1990 के अंदर निवेदिता भसीन 26 साल की यंगेस्ट वुमेन पायलट है जो कि वर्ल्ड सिविल एविएशन हिस्ट्री के अंदर बने थे, जिन्होंने जेट एयरक्राफ्ट उड़ाया। 1993 में स्टार्ट सेकंड ट्रीटी रशिया और यूएसए के बीच में करी गई न्यूक्लियर वेपन्स को कम करने को लेकर। 57 में फर्स्ट इलेक्ट्रिक वॉच जो है वो अवेलेबल करवाई गई, हैमिल्टन के द्वारा बनाई गई। वोकैबुलरीज की बात करें, रूडरलेस का मतलब होता है जो बहुत ही दिशाहीन होता है, जिसकी बिल्कुल दिशा विशा मतलब किसी भी डायरेक्शन में जब आप जाते हो ना, काम करते हो, उसको बोलते हैं पर्पसलेस बोलते हैं जिसको अपन। क्रेवन का मतलब है जो बहुत ही डरपोक होता है उसको क्रेवन कहते हैं। चिकन हार्टेड बहुत अच्छा वर्ड है, पेपर में आता है कई बार। उसके अलावा ब्रेजनली मतलब जो बहुत ही निडर होता है, जो बिल्कुल है ना, जिसको कोई मतलब नहीं है, मतलब बहुत ही बोल्ड है, उसको अपन ब्रेजन बोलते हैं। बोलते हैं ना यार बहुत ही ब्रेजनली बात कर रहा है, यानी कि बिल्कुल ही ओपनली किसी को कुछ भी बोल रहा है उसको बोलते हैं अपन। ठीक है, यहाँ पे फ्रैंकडेंटली बहुत अच्छा वर्ड है, ब्लेटेंट भी बहुत अच्छा वर्ड है, पेपर में कई बार आता है।
अपोथियोसिस का मतलब है चरम सीमा पे चढ़ना, कोई भी चीज जो हाईएस्ट पॉइंट होता है ना किसी डेवलपमेंट का, उसको बोलते हैं अपोथियोसिस। पर्निशियस का मतलब है जो बहुत ही हानिकारक हो, नुकसान करे। डेट्रीमेंटल, नॉक्शियस, पर्टिनेंट, ये तीनों वर्ड बहुत अच्छे हैं। कंसर्टेड का मतलब है जो कोई भी चीज जॉइंटली करी जाती है उसको बोलते हैं। ठीक है गाइस, इसके अलावा दोस्तों आज के फन फैक्ट की बात करें तो Guinness book of world record के अंदर एक बहुत ही अजीब मेडिकल कंडीशन है जो कि एक पर्सन की देखने को मिली। वो अपनी स्किन को मैक्सिमम लेवल तक जो है वो स्ट्रेच कर सकते हैं। मतलब ये तो कोई सुपर हीरो होना चाहिए था मतलब। तो due to a rare medical condition इसको बोलते हैं डेल्लो सिंड्रोम। एक गैरी करके दोस्तों एक पर्सन थे ब्रिटेन के, वो छह इंच तक अपनी स्किन को जो है वो स्ट्रेच कर सकते थे। इसमें क्या होता है, कनेक्टिव टिश्यू के डिसऑर्डर होते हैं जहां पे कोलेजन बहुत ही डिफेक्टिव हो जाता है और स्किन बहुत ही लूज होने लगती है, हाइपर मोबाइल जॉइंट होते हैं। ओके, तो कोई पेन फील नहीं होता, कितने आगे तक भी आप उसको खींच सकते हो। ये Guinness book of world record था। ठीक है, आगे बात करते हैं, पांच जनवरी से स्टार्ट हो रहा है आपके ssc के अंदर एक बहुत ही अमेजिंग बैच जहां पे आपको सारे टॉप एजुकेटर्स, टॉप क्लासेस है जो कि आपको देने वाले हैं। सारे टॉप एजुकेटर्स की क्लासेस स्टार्ट हो रही है। चार सौ से भी घंटों से भी ज्यादा का कोर्स है दोस्तों, कंप्लीट आपको सिलेबस करवाया जा रहा है। ये सारे सारे प्लस के बेनिफिट है आपके, टेस्ट एनालिसिस, वीकली टेस्ट सब कुछ आपको अवेलेबल है। रेफरल कोड आपको लगाना है बी एच यू टेन या भुनेश टेन, आपको ट्वेंटी टू परसेंट ऑफ है जो कि आपको मिलेगा अगर आप आज ये प्लस कोर्स लेते हैं तो, क्योंकि आज है तीन जनवरी, आज लास्ट डे है बाईस परसेंट डिस्काउंट का। ठीक है, आपको फिर कल से जो है वो टेन परसेंट मिलेगा। ज्वाइन कर सकते हैं अगर आपको करना है तो। ऐप डाउनलोड करनी है, मोबाइल नंबर डालने हैं, यहाँ पे अपना ssc गोल सेलेक्ट कर लीजिए, या जो भी आपका गोल है, यूपीएससी है, सीडीएस है, यूजीसी नेट है, जो भी है, प्लस में जाइए, गेट सब्सक्रिप्शन में बारह या चौबीस मंथ और बी एच यू टेन है जो कि आप यहाँ पे लगा सकते हैं। ठीक है, और एक smile for all society dot O R G के वेबसाइट पे जाके एक बच्चे को भी एजुकेशन दे सकते हैं। अगर आप जॉब करते हैं तो एक हैप्पीनेस सब्सक्रिप्शन पाँच सौ रुपये पर मंथ में एक बच्चे को आप स्कूल भेज सकते हैं। ओके, वॉलंटियर भी आप स्माइल फॉर ऑल में बन सकते हैं। आज का पहला सवाल देखते हैं, डीआरडीओ की स्थापना किस वर्ष में हुई थी ये आपको बताना है। डीआरडीएस के बारे में, Bihar prohibition and excise act कौन से साल में लाया गया है ना, जो आपको मालूम है ना, अल्कोहल को बैन किया गया था उस चीज को लेकर है, जो भी विकास हो रहा है दारू में हो रहा है। <laughs> तो ये एक्ट कब आया था ये आपको बताना है। यूनियन एजुकेशन मिनिस्टर धर्मेंद्र प्रधान ने लॉन्च किया डैश रीडिंग कैंपेन कॉल्ड पढ़े भारत। तो ये था आज का आपका इंपॉर्टेंट सेशन। उम्मीद करता हूं वीडियो पसंद आया होगा। लाइक और शेयर कर दीजिएगा दोस्तों। Thank you, good bye and have a nice day.